नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sanawal EduTech यूट्यूब चैनल। दोस्तों बात करें राजस्थान 10वीं 12वीं बोर्ड परीक्षा 2023 का टाइम टेबल जारी हो चुका है, यानी कि 10वीं और 12वीं का टाइम टेबल जारी कर दिया गया है। 9 मार्च से शुरू होने वाली है एग्जाम। दोस्तों तैयारी के अंदर लग जाओ, टाइम टेबल सहित आपको बताने वाला हूं कंप्लीट, अपनी भी जो भी विषय है नोट कर लेना, यानी कि जो भी आपकी जो सब्जेक्ट है और टाइम क्या क्या रहने वाला है। सबसे पहले तो हम बात करते हैं जो 10वीं का टाइम टेबल है उसके बारे में, उसके बारे में बात करेंगे 12वीं क्लास का टाइम टेबल। जी हाँ दोस्तों, ये है आपके सामने 10वीं क्लास का टाइम टेबल। साढ़े आठ से लेके ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट तक आपका एग्जाम रहेगा। तो एग्जाम का जो टाइम है नोट कर लेना, साढ़े आठ से ग्यारह पैंतालीस। अब विषय नोट कर लेना, 10वीं क्लास की बात कर रहा हूँ, उसके बाद में 12वीं क्लास की हम बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे 16 मार्च को एग्जाम स्टार्ट है 10वीं क्लास की, और 12वीं क्लास की है 9 मार्च से एग्जाम स्टार्ट। तो 16 मार्च 2023 को जो पहला पेपर अंग्रेजी का होने वाला है। 17, 18, 19, 20 ये छुट्टी रहने वाली है, यानी कि इस बार बहुत बड़ा गैप यहाँ पे दिया गया है एग्जाम में। उसके बाद में बात करें 21 तारीख को हिंदी का पेपर रहेगा, फिर से आपकी 3 दिन की छुट्टी रहने वाली है। फिर 25 तारीख को आपका सामाजिक विज्ञान का पेपर रहने वाला है। सामाजिक विज्ञान के बाद के बाद यहाँ पे देख सकते हैं 26, 27, 28 3 दिन फिर से आपकी छुट्टी रहेगी। 29 को यहाँ पे 29 मार्च को विज्ञान का पेपर रहेगा। 30, 31, 1 और 2 यानी 4 दिन फिर से आपको छुट्टी मिल रही है। 3 तारीख को गणित का पेपर रहने वाला है। 3 तारीख के बाद में 4, 5, 6, 7 यानी कि 4 दिन आपको फिर से छुट्टी मिलेगी। 8 अप्रैल को एग्जाम होगी तृतीय भाषा, जो संस्कृत आती है, उर्दू आती है, गुजराती, सिंधी, जिसकी जो सब्जेक्ट है ना वो देख लेना। 8 अप्रैल को। 9 और 10 फिर से यहाँ पे छुट्टी आपको दी गई है। बात करें 11 अप्रैल लास्ट पेपर है, जिसका भी जो भी पेपर है 11 अप्रैल के अंदर वो अपना नोट कर लेना, यानी कि लगभग सभी छात्रों के आएगा समझ में आ गया होगा कि जो आपका जो टाइम है क्या रहने वाला है, साढ़े आठ से ग्यारह पैंतालीस तक रहेगा। और जो भी आपकी जो सब्जेक्ट है नोट कर लेना, ओके, आराम से बिल्कुल आसानी से इसको नोट कीजिए। अब बात करते हैं यहाँ पे 12वीं क्लास के बारे में। 12वीं क्लास की जो एग्जाम है वो कब कब होने वाली है। ये है 12वीं क्लास का टाइम टेबल, यानी कि 9 मार्च से एग्जाम स्टार्ट हो चुके हैं। इसका भी टाइम साढ़े आठ से ग्यारह पैंतालीस ही रहने वाला है। सबसे पहले 9 मार्च को मनोविज्ञान, 10 मार्च को लोक प्रशासन वाली एग्जाम, उसके बाद में 11 मार्च को पर्यावरण विज्ञान वाली एग्जाम होगी। बारह मार्च बारह मार्च को छुट्टी रहेगी। 13 मार्च को शारीरिक शिक्षा का एग्जाम रहेगा। 14 मार्च को कंठ संगीत, नृत्य कथक, वाद्य संगीत वाला ये आपका एग्जाम रहने वाला है। 15 मार्च की बात करें तो समाजशास्त्र की एग्जाम होगी। 16 मार्च को छुट्टी रहेगी। 17 मार्च को संस्कृत साहित्य, संस्कृत वाङ्मय की एग्जाम होने वाली है। 18 और 19 को छुट्टी रहने वाली है। 20 मार्च को भूगोल, लेखाशास्त्र, भौतिक विज्ञान वाला पेपर रहेगा। बात करते हैं 22 मार्च को अंग्रेजी अनिवार्य का पेपर होगा।
तेईस तारीख को छुट्टी, चौबीस मार्च को एग्जाम हिंदी अनिवार्य का पेपर रहने वाला है, नोट करते रहना। पच्चीस और छब्बीस तारीख को छुट्टी रहेगी। सत्ताईस मार्च को इतिहास का पेपर, व्यवसाय अध्ययन का पेपर है, कृषि रसायन विज्ञान, रसायन विज्ञान का पेपर है। अट्ठाईस मार्च को अंग्रेजी साहित्य का पेपर होगा। उनतीस और तीस मार्च की छुट्टी रहेगी। इकतीस मार्च को यहाँ पे गणित का पेपर रहने वाला है। बात करते हैं एक अप्रैल को अर्थशास्त्र का एग्जाम रहेगा और जो भी आपके जो सब्जेक्ट हो देख लेना, कृषि जीव विज्ञान भी इसमें है, जीव विज्ञान भी इसमें है, जो बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं। दो तारीख को छुट्टी रहेगी। तीन अप्रैल को कंप्यूटर विज्ञान और जो आपको इन्फॉर्मेटिक्स से जो प्रैक्टिसेस है उसके एग्जाम रहने। चार अप्रैल को छुट्टी रहेगी। पाँच अप्रैल को दर्शन शास्त्र, सामान्य विज्ञान के एग्जाम। छह अप्रैल को राजनीति विज्ञान, भूविज्ञान, कृषि विज्ञान के एग्जाम होने वाली है। बात करते हैं सात अप्रैल को छुट्टी रहेगी। आठ अप्रैल को गृह विज्ञान का एग्जाम रहेगा। नौ अप्रैल को छुट्टी। दस तारीख को हिंदी साहित्य का पेपर रहेगा। उर्दू साहित्य, जितनी भी साहित्य आपकी है उनका पेपर रहने वाला है। और इसमें देख सकते हैं टंकण लिपि के जो प्रश्न पत्र है नौ बजे से शुरू किए जाएंगे। ग्यारह अप्रैल को चित्रकला का एग्जाम है। बारह अप्रैल को ये आपकी जो सब्जेक्ट है इनमें देख लेना। यहाँ पे देख सकते हैं इसका साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह बजे तक टाइम रहने वाला है। दोस्तों वीडियो भी पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि आपको जो टाइम टेबल है कहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। टेलीग्राम पे आपको ये दोनों को दोनों टाइम टेबल आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन पे लिंक है टेलीग्राम की, Sanawal EduTech जैसे आप सर्च करेंगे टेलीग्राम पे तो आपको वहां से आप देख सकते हैं। ओके, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दो हज़ार बाईस के कंप्लीट पेपर यूट्यूब चैनल पे अपलोड है, वहां से आप तैयारी कर सकते हैं। और जो मैं अब धीरे धीरे यहाँ पे मैं पेपर भी डालता रहूँगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन डालेंगे, उससे भी आप तैयारी कर सकते हैं। Thank you.